नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम सारव कुमार है और मैं आप लोग को यहाँ पर NCRT सार्श तंगरा क्लास 612 प्लारा हूँ जो कि आपका ये किताब वन लाइनर किताब है और इस किताब से हम लोग पढ़ेंगे आपका विस्विकाब गोल वर्ल जियोगराफी ठिक है और अभी हम लोग यो पढ़ेंगे 20 काब गोल में से चाप्टर नमबर 24 जो कि आपका पाट नमरी होगा पहला पाट और ये आपका वीडियो नमबर वर पहला वीडियो आएगा ठिक है तो देखिए आपका आज का चैप्टर पढ़ेंगे 24 नंबर ब्रीदा स्वाइल के बारे में ठीके और देखिए तो चैप्टर नंबर 24 ब्रीदा स्वाइल आ गया है तो उसको पढ़ते हैं ठीके तो सबसे पहले आपका यहां पर एक डाइग्राम फोटो या फिर मैप दिया पढ़ते हैं तो आप तो यहां पर आपका जो है मृदा संस्टर की एस्थिति करता अधारी चटानी ठीके तो उसके बारे में यह पर पताएग्या तो आपका मिट्टी का जो एस्थिति कैसा आपका रहता उसके बारे में तो सबसे उपर आपका यूमस ठीक है तो इस वाले पार्ट में आपका हीमस होता है ठीक है और यहां पर इस पूरे एरिया में आपका चाहब संस्टर को सिस्थिति ठीक है तो यह आपकी प्रमुख मिट्टी होती है तो संस्थिति संस्तर इस्तिति के मृद्धा और यहां कि जया क्या है तो मिट्टी की उपरी परत बारिक अपसादों से युख्थ होते हैं आपके संस्तर इस्तिति में आपके जो भी मिट्टी होती है से इस सेरिया में आपको मिट्टी होता है आपका संस्तर इस्तिति के आपके सेकेंड परतर के सव्यफ्थ होता है संस्तिति रिलऴ में और यहां पर छहित चटानी क MTB बालू गाद यूऔर यूदरि एरिया cm में आपके पए जाते ऑ एस computer आपका उप मिट्टी होता है और यहाँ पर आप चाहित चटानी पदाद बालू गाद वह चिकने मिटी पाई जाती है इस एरिया में आपका अब कि आपका संस्धर इस्तिति आपका आप चाहित चटान होते थीक है तो यहाँ पर आपका मिट्टी नहों का चटाने होती है और आप च्छाइद आधारी चटान यहाँ पर आपके चटानी पदार्थ होते हैं तो आप च्छाइद आधारी चटानी पदार्थ आपके इस एरिया में होते हैं यहां पर आधारी चतान होते हैं तो यहां पर आपका आधारी चतान होते हैं तो आपका जो मुल्क चतानी पदात जो आप चैद नहीं हुए तो आपका जो मुल चटानी पदात जो आप शाहित नहीं वह आपका यहां पर होते हैं इसे बोलते हैं तो सबसे पहला था आपका मिट्टी उसके बाद उप मिट्टी उसके बाद आप शाहित चटाने और उसके बाद आधारी चटाने ठीक है और सबसे उपर आपका हुमस टिक है इस वाले पार्ट में हुमस निश्ट आपका है केसिका करिया तो केसिका करिया कैपिलरी एक्षन सबसे अधिक प्रभावसाली किस मिट्टी में होती है तो आपका चिकनी मिट्टी में होती है तो कैसी का क्रिया सबसे अधिक प्रभावसाली चिकनी मिट्टी में होती है पेटलफर तो पेटलफर बृदा तो पेटलफर स्वाइल के फ्रकार क्या होते है तो आपका इधर स्वाइल मिट्टी के बारे में बता गया और इधर आपका बिशेस ताई है ठीक है तो दूसर पॉर्ड जॉल ठीक है तो उप आक्टिक जलवाईू प्रदेश के टैगा या कौन धारी वनों में अमली है मिटी जिसका पीच मन चारों वो आपके पाए जाते ठीक है तो दूसर पॉर्ड जॉल मिटी उप आक्टिक जलवाईू प्रदेश के टैगा या कौन धारी वनों में अमली है मिटी पीच मोर मान वाला पाए जाता धूसर भूरी पॉर्ड जॉल तो धूसर भूरी पॉर्ड जॉल तो मद अक्छांसी है पत्जण वनों की पेटी में यूमस की मात्रा दिक होती है ठीक है निश्ट आपका है लाल पिली पॉर्ड जॉल तो यह आपका उपोशन आदरे जलवाईू प्रदेशों में पॉर्ड जॉलाईजेशन वा लेटराईजेशन प्रकिरिया से दिर्मित होती ही ठीक है तो लाल पिली पॉर्ड जॉल उपोशन आदरे जलवाईू प्रदेशों में पॉर्ड जॉलाईजेशन वा लेटराईजेशन प्रकिरिया से दिर्मित होता है नेस्ट आपका है लाल पॉर्ड जॉल या एरा रोसा मिट्टी ठीक है और इसका जो महत्पूनत आता है भूमद शागरिया प्रदेशों और चुन्ना प्रधान छेतरों में फेरस आउकसाइड एफीटू ओ थरी की उपस्तिति के कारण लाल रर्ण ये आपका होता है ठीक ह नेस्ट आपका है लेक्टराइट मिट्टी तो उच टाप मान प्रचूर परसा वाले उसने कटी बन दिये वन छेतरों में उपरी भागों में एफीटू ओ थरी फेरस आउकसाइड तथा अलुमिनियूम की लबनों की अधिकता यहां पर होती है आपके लेक्टराइट मिट ने ठीक है। नेस्ट आपका है यहां living दाख तो राकर तो टोरी तो धोको ईसोल के आपके परकार क्या होते हैं तो यहां आपका मिट्टी यहां पर क्या होतन एज तो सबसे पहला आपका प्रियरी मिटी ठीक है तो प्रियरी मिटी और सिटोशन आधरे प्रदिशों में यूमस जैविकी पदार्तों पदार्त की अधिक्ता की कारण इस कारण काला भूरा होता है ठीक है सेकंड आपका साइरोजिम या दूसर मरुवस्तलिय मिटी ठीक है और यहाँ पर आपका जो है मद्ध आख्छांसिय सुच के मरुवस्तलों में छारिये मिटी जिसका पियेच मन आठ से अधिक होता है ठीक है निश्ट आपका है चेर जोनब तो चेर नोजम यह आपका जो है सरवादिक उपजाव और भूर भूरी मिटी हूमर्स की अधिक्ता के करण इसका रंग काला होता है ठीक है निश्ट आपका है लाल चेस्ट नट और लाल भूरी मिटी तो मिटी शावाना प्रदिस के अर्दस उसके भागों में पाई जाती है ठीक है निश्ट आपका है चेस्ट नट तो चेर नोजम मिटी के उसके भागों में गहरे बूरे रंकी होती है यह ठीक है निश्ठे आपका राल मरु असे लिए मिटी तो यह उसने कटी बन दिये , तोसके मरु असे लिए प्रदेसों के मिटी होती है तिक है यह आपका है टूनरा प्रदेस की मिटी तो अल mellan बिकसित मिटी जिसमें जाब तत्वोब महत्पूर खानिजों का अभाव होता है ठीक है तो यह आपका पेडिकर मिट्टिक प्रकारत है तो प्रियरे मिट्टी शायरोजेम या तूसरा मरियोस्तलिय मिट्टी चेरणोजम मिट्टी लाल Любखनेट और लाल फुरी मिट्टी चेस्नेट और लाल मरूस तलिये मिट्टी और आपका टूंडरा त्रदेश की मिट्टी ठीक है निश्ट आपका है मृद्धा अपर्दन तो मिट्टी या पर्दन को किस प्रकार्म द्वारा नियंतित किया जाता है तो मृद्धा सन्रक्षन के द्वारा मृद्धा आप्रादन को रियंतित किया जाता है। मृद्धा निच्छालन स्वाइल लीचिंग किस भगॉलिक्स छेतर की बड़ी समस्या है। तो उसने कटी बंदीर वर्सावन प्रदिसों की है। तेरा रोसा का प्राकृतिक रूप प्राकृतिक विकाद उस भूभाग में होता है। जहां चूना पत्तर लाइमिश्ण पाया जाता है। तो रिंडे जीना तेरा रोसा वर तेरा रोक्षा मिटिया किस के अंत्रगत आती है। केल्सीयम भुक मिट्टी के अंत्यकत आती हैं मिट्टी यह पर्दन के प्रत्च या प्रत्च कारक कौन-कोन है तो वनों की कटाई हैं आती पसुचारन है आव वैज्ञानिक क्रिसी है रासायनिक उर्भरक है कितनासकों की अधिक प्रयोगता है अधिक सिंचाई बांदों का निर्मान है बहुव उदेशिय पर्युजनाई जल प्रवाकी समस्या हरित करांती के विवित अववे कंपोनेट और नगरी करने और दोगी करने श्रक निर्वान है और खननकार आदी आपके जो ब्रिदा अपर्दन के प्रतच या अप्रतच तारक और इंडरेक्ट आपके ज गुंधारीवन एंगल्ड फॉरेस्ट प्रदेसों में पाय जाने वाली मिटियों को पॉड्ड जॉल के नाम से जाना जाता है ठीक है तो गुंधारीवन एंगल्ड फॉरेस्ट प्रदेसों में पाय जाने वाली मिटियों को पॉड्ड जॉल के नाम से जाना जाता है ठीक है नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कल आपका चाप्टार नंबर 25 जो की होगा आपका प्राजातिया और जन्ब जातिया रेसेस एंड ट्राइब से ठीक है तो आज के लिए पस इतना है आप लोगन के बहुत बहुत धन्यवाद